हेलो दोस्तों सवागत करता हूं आपका Techopedia की एक नए वीडियो में और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं थोड़ा जल्दी जल्दी में क्योंकि वीडियो ठोड़ा सा शौर्ट होने वाला है अगर आवाज अगर आपको एस वगेरा कि आ रही होगी तो आप करें गार थोड़ा सा आज इधर ही बनाना पड़ रहा मुझे लेकिन आज की वीडियो में बहुत जादा रिक्वेस्टेड चीज के बारे में बात करने वाला है जो की होने वाला है आइपेड एएर फाईव की बिल्ड कॉलिटी के बारे में तुकि जब मैंने पिछली बार अपने छटे महिने के रिव्यू का वीडियो बनाया था तो उसमें काफी सारे लोगोंने मुझसे ये चीज पूची थी कि इसकी बिल्ड कॉलिटी कैसी है ठीक है तो इस वीडियो में उस concept को हम पूरी तरीके से clear करेंगे जो की मतलब बहुत जादा चीज़े फैलाई गही है कि build quality खराब है अब इस चीज़ में कितनी सचाई है कितना जूट है वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में समझ में आने वाली है वीडियो को आखरी तक देखते रहेगा बहुत इंटरस्टिंग वीडियो होने वाला है चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दिजेगा ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलोजिकल वीडियो के लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं देखो दोस्तों सबसे पहले तो आप इसका पीछे से पैनल चेक कर लो यह वो बेबी पिंक कलर टाइप का कुछ है तो लड़कियों वाला जो कलर होता है अपना तो उस कलर टाइप का कुछ है तो अब जो जो चीजें बतलब बोली जा रहे हैं मार्केट में वो यह हैं कि जैसे अगर मैं यहां पे पीछे प्रेस करता हूं तो आगे मतलब एक तो क्रीकी क्रीकी साउंड करता है और दूसरी चीज वो यह बोल रहे हैं कि क्रीकी साउंड करने के साथ ही साथ इसमें आग कि अगर मैं पीछे दबाता हूं तो आगे स्क्रीन पे कुछ इफेक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता है रहा हूं अब इसा भी नहीं कि इटा लेकर चड़ी जाएंगे तो फिर समझ में आएगा लेकिन एक नॉर्मल चीज जो समझ में आती है वो यह है कि अगर हम कुछ भी ऐसा मैं नहीं किया रहा हूं कि ऐसा कॉंसेप्ट ही नहीं होता है लेकिन नॉर्मल हम मोबाइल से अगर हमें ऐसे हम देखते हैं पीछे दबाते हैं तो आगे ना वो थोड़ा-थोड़ा सा निशा आप जाओंगा तो इसको यह तूट भी सकता है तो आपको इस चीज़ को समझना होगा अप टुवट एक्स्टेंट यो कें प्रेश दिस आपको इस चीज को समझना पड़ेगा बहुत ज़्यादा तेजा प्रेशर करोगे तो भी दिख्कत है बहुत आराम से आप प्रेशर अब इसको अगर हम यह सोचेंगे कि इस पर एकडम हम चड़ जाए इस पर बैठ जाए मैं बैठ जाए तो इस पर कुछ होना ही नहीं है यह चीज़ हमको once and for all clear कर ले दीजे ये कि build quality का बतलब ये नहीं होता है कि एकदम उस पर एकदम हाथ होड़ा ही माल ले तो एकदम ना टूटे वो इता नहीं है और नहीं Nokia के मोबाइल्स हैं जो सन 2000 के असपास बना करते थे ठीक है ये concept एकदम clear कर लेजे इसकी build quality में कोई भी ऐसा as such issues आपको देखने को नहीं मिलेंगे बहुत अच्छी तरीके से काम करता है अगर आप इसके पैनल वगएरा देखोगे मैं आपको एक और चीज दिखाता हूँ यह ना पूरा जो पैनल देखोगे ये ये पूरा ये पूरा पैनल भी मेरा मतलब मैं आपको बताऊंगा तो बहुत जादा उपर से तो नहीं लेकिन हलका फुलका गिरा हुआ गिर गया है ठीक है लेकिन उसके बाद भी इस पर कोई as such असर नहीं पड़ता है इसका जो screen guard है आज तक मैंने screen guard नहीं लगवाया जिसके बाद जिस दिक्कत हो सकती है कि ये थोड़ा सा इस पर वो निशान निशान पड़ जाते हैं लेकिन इसमें ये कभी दिक्कत नहीं आई कि मुझे एकदम screen फूट गई है इस type का क्योंकि मैंने उस तरीके से इसको ऐसे पटका वटका नहीं है लेकिन हाँ अगर आप normal यूज़ करते हो तो बहुत अच्छी तरीके से है तीसरी point लोग बोलते है कि pencil अगर इस पर चलाते रहेंगे तो उस पर निशान पड़ जाता है scratches टाइप के आ जाते हैं ऐसा भी कुछ नहीं होता है until and unless फिर से मैं ये बोलूँगा आपकी pencil पे निशान पड़े हो pencil आपकी घिस गई हो तब तक नहीं अगर मैं एक लोहे का तार लूँँगा और उससे ऐसे ऐसे गोजना चालो कर दो तो आएगा लेकिन अगर मैं बहुत ही अच्छे से delegately इसको यूज़ करूँगा है ना इसको एक normal electronic appliance की तरह मान के यूज़ करूँगा यह नहीं मान के यूज़ करूँगा कि यह 60,000, 70,000 का समान है तो मुझे एकदम इस पर पूरा अपना जोर आज़माना है तब तो यह बहुत अच्छा काम करेगा कोई issues नहीं create करेगा तो मेरी request आप लोगों से यही रहेगी कि आप लोग इसको normal appliance की तरह यूज़ करोगे अराम से यूज़ करोगे प्यार से यूज़ करोगे यह आपको बहुत जादा साथ देगा लेकिन हाँ अगर आप यह मान के चलोगे कि नई जी मेरको तो इसको एकदम पीछे से मैं दबा दूँ और एकदम से एकदम इसके निशान ना पड़े यह नहों वो नहों तो यह मुझे नहीं लगता है possible है creaky sound इसमें बिलकुल नहीं आती है ऐसा कुछ दिक्कत नहीं आती है और दो-तीन चीजें जो आप और भी लोगों का डाउट था वो भी मैंने क्लियर कर दिया I hope आप लोग कोई चीजें समझ में आ गए होंगी कोई भी इस टाइप के आप लोग के डाउट्स रहते हैं तो मैं आप लोग के डाउट्स क्लियर करने की पूरी कोशिश करता हूँ तो वीडियो पसंद आया तो निचे कमेंट सेक्शन ने मुझे बताईएगा कि अगले वीडियो आप कौन से टापिक पर देखना चाहते हो मैं बिल्कुल लेकर आने की पहुशिश करूँगा मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए मुश्कार जैहिए